नमस्कार दोस्तों, एक मेल हथेली हमारे सामने है और देखिएगा आपकी हथेली में जो ये करियर और धन की रेखा है, ठीक वहीं से निकल करके एक जो है व्यापार की रेखा निकलती हुई दिखाई दे रही है स्पष्ट तरीके से। ये बता रही है कि जहाँ आपका आयुष बढ़ेगा, आपकी जो एज है वो अच्छी खासी रहेगी, वहीं जीवन में आने वाले समय में आपको अपने व्यापार के क्षेत्र में बहुत बड़ी सफलता मिलने वाली है, तरक्की मिलने वाली है, व्यापार में तरक्की को दिखा रही है। और कहीं ना कहीं बोलने के ढंग के कारण, कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पर आप अपने जीवन काल में अच्छा धन भी कमाने वाले हैं। लेकिन थोड़ा सा जो है आपका चंद्रमा भी हल्का अनबैलेंस दिखाई दे रहा है, हल्का क्या काफी अनबैलेंस दिखाई दे रहा है, और इस रेखा का भी इस पे प्रभाव पड़ता है। जो स्वास्थ्य का मामला है उसमें पेट से संबंधित जो रोग है वो कहीं ना कहीं परेशानी के कारण बन सकते हैं। तो इस तरफ कहीं ना कहीं आपको ध्यान रखने की जरूरत होगी, इस तरफ आपको संभलने की जरूरत होगी। दूसरी बात अगर हम करें, ठीक इसी के अंदर में एक और चीज दिखाई दे रही है। आपका जो ये निम्न मंगल है, इस निम्न मंगल पे एक शानदार रेखा दिख रही है जो मंगल की रेखा है। सबसे पहले ये इंगित कर रही है कि आपको आने वाले समय में चाहे अपने परिवार का हो चाहे अन्य लोगों का हो, दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है। और जीवन में भगवान की, विशेषकर हनुमान जी की बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, इसका अनुभव भी आप प्राप्त करने वाले हैं। तीसरी ये लकीर इंगित कर रही है, विशेषकर जो है ये निम्न मंगल पे बनी हुई मंगल की रेखा, कि आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि के आप मालिक हैं। आपके अंदर सोचने की, आपके अंदर जो समझने की क्षमता है वो बड़ी तीव्र है, बड़ी अच्छा है, ठीक है ना। और ऐसा भी व्यक्तित्व तो आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप यदि जीवन काल में कोई एक निर्णय ले लेते हैं तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखते हैं, और आपका व्यक्तित्व भी इस मंगल की वजह से अच्छा खासा प्रभावशाली यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
दूसरा, आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत हैं, फाइव एलिमेंट जिन्हें कहा जाता है, और शरीर के जो सातों चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार भी अगर हम हथेली में देखते हैं, क्योंकि हमारा शरीर ही पांच तत्वों से बना है, ठीक है ना, जिसमें जल है, वायु है, क्योंकि वायु तो सांस लेते हैं, जल की मात्रा भी हमारे शरीर में है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो पांच तत्व हैं उसी से हमारा शरीर बना है। तो उनके अनुसार हथेली स्पष्ट बताती है कि आपके जो इष्ट देव हैं वो भी हनुमान जी हैं। और इस कलयुग में तो कहा गया है, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमंत बलवीरा। तो जिसके खुद ही इष्ट देव हनुमान जी हो तो उसको कहीं और जाने की क्या जरूरत है? नहीं है। आप समर्पण रखिएगा, आप उनके चरण पकड़ लीजिएगा, हर संकट का हल उनके पास है। ऐसा कोई भी संकट नहीं है, कोई भी कष्ट नहीं है, कोई भी व्याधि नहीं है, कोई भी रोग नहीं है जो हनुमान जी ठीक नहीं कर पाते हैं। जीवन में कोई भी उलझन ऐसी नहीं है जो हनुमान का नाम लेके जो है व्यक्ति कष्ट में रहे। और आपके तो स्वयं हनुमान जी जो है इष्ट देव हैं, तो आराम से उनके चरण पकड़िएगा, निश्चित ही बहुत अच्छा फल मिलेगा। एक चीज और दिखाई दे रही है आपकी हथेली में, अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे देखेंगे तो ये जो चंद्रमा का आपका पोर्शन है, चंद्रमा का जो भाग है, चंद्र पर्वत जिसे कहते हैं, यहाँ से धीरे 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 एक रेखा निकल करके आगे बढ़ रही है। अभी तो यहीं पे पहुंची है, लेकिन जैसे ही ये आगे बढ़ेगा इसका प्रभाव बहुत ज्यादा पड़ने वाला है। कहीं ना कहीं एक चीज बन रहा है, एक योग बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब वो क्या योग बन रहा है देखिएगा, चंद्रमा और सूर्य की युक्ति ये बताता है कि देश ही नहीं विदेश तक आपकी कीर्ति फैलने वाली है, यानी दूर देश तक आपका सम्मान बढ़ने वाला है। हो सकता है ऐसा काम करने वाले हैं आप जो आपका सम्मान अपने देश में नहीं बल्कि विदेशों तक जो है, दुनिया में जो है आपका नाम कमाएगा, इससे आपकी प्रसिद्धि बढ़ेगी, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। सूर्य क्या है? प्रसिद्धि का ग्रह है। चंद्रमा क्या है? सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। तो ये चीजें यहाँ पे दिखाती हुई नजर आ रही है। अब देखिएगा, एक दो चीज़ों पे आता हूँ मैं, फिर पूरी हथेली का विश्लेषण करते हैं। लेकिन देखिएगा आपका यहाँ पे जो है, जो चंद्र का क्षेत्र है, जो सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है, वो स्पष्ट तरीके से बता रहा है। और आपने इसमें प्रश्न भी पूछा है, जब चंद्रमा इस प्रकार से होता है तो मन व्यक्ति का कई बार गड़बड़ रहता है और ये अभी ढैया में बैठा है, ढाई साल तक ये कहीं ना कहीं मन को गड़बड़ रखने की स्थिति में आ रहा है, मानसिक परेशानी से ग्रसित रख सकता है। ऐसी स्थिति भी आ सकती है कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा भावुक हो जाएंगे, बात बात पर आंख से आंसू आ सकते हैं या इमोशनली परेशान हो सकते हैं। और चंद्रमा जितना जो है नेगेटिव प्रभाव देगा उतना आपका मन अच्छा नहीं रहेगा, कार्यों में मन नहीं लग सकता है, बेचैन हो सकते हैं, कंफ्यूज की स्थिति आ सकती है, दुविधा आ सकती है, ठीक है ना, मन उदास रह सकता है। इस प्रकार की चीज़ों को ये दिखा रहा है। और थोड़ा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखिएगा, पेट से संबंधित परेशानियां रह सकती हैं। और अपने माँ का स्वास्थ्य अगर खराब है उनका विशेष ध्यान रखिएगा। चंद्रमा अगर ज़्यादा बिगड़ता है तो माँ का सुख प्राप्त नहीं होता है, कहीं ना कहीं जो है माँ के सुख में कमी को ये दिखाता है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं अभी दो से ढाई सालों तक थोड़ा इस बार आपको चिंता बनी रहेगी, इस प्रकार की चीज़ों को ये दिखा रहा है। और नींद आने में भी हो सकता है दिक्कतों का आपको सामना करना पड़े। वैसे मैं इसका एक उपाय दे दूंगा, उपाय को आप विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित ही थोड़ा लाभ आपको जरूर हो जाएगा। अब चलते हैं आपकी हथेली की कुछ मुख्य चीज़ों पर, और एक चीज़ का ध्यान और रखिएगा। आपका अगर निम्न मंगल को हम देखते हैं जहां अच्छी रेखा इसमें है, लेकिन ये गड्ढे की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, तो जब ये नीचे धंसता है कभी-कभी कॉन्फिडेंस लेवल की कमी करता है, आत्मविश्वास में कमी लाता है। अगर ये शारीरिक विकार उत्पन्न करने बैठ जाए तो नेत्र रोग देता है, नजरें कम हो जाती है, आंखों में चश्मा वगैरह लग जाता है, शरीर में कई बार कंपन की समस्या को देता है, या शारीरिक जो ताकत होती है उसको ये बहुत कमी करता है। शरीर के जो जोड़ हैं वो बहुत अच्छा काम नहीं करते हैं, और ज़्यादा इसका प्रभाव पड़ा तो ब्लड प्रेशर की समस्या आ जाती है। तो थोड़ा सा जो है मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया आपको दूंगा, उसमें मंगल का उपाय दे दूंगा, तो मंगल को भी थोड़ा स्ट्रांग जरूर करिएगा।
इससे बड़ा फायदा होगा, क्योंकि आपका उच्च मंगल ठीक है, जो आपके अंदर पराक्रम दे रहा है, एनर्जेटिक स्वभाव दे रहा है। और कहीं ना कहीं कैसी भी परिस्थिति आ जाए, परिस्थितियों से भागने वाला व्यक्तित्व नहीं दे रहा है, बल्कि डट कर मुकाबला करेंगे ऐसा व्यक्तित्व दे रहा है। साथ में यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एक शानदार स्थिति में एक त्रिकोण बन रहा है और यहाँ पे भी अगर हम देखते हैं तो इस प्रकार से त्रिकोण बन रहा है। इनका फायदा आपको हुआ होगा, कहीं ना कहीं अचल संपत्ति का आपको लाभ हुआ होगा, ये इस चीज की ओर इशारा कर रहा है। ठीक, अब चलते हैं आपकी हथेली में। यहाँ पे सबसे पहले अगर हम मणिबंध में आते हैं तो मणिबंध में बहुत सारी रेखाएँ जन्म ले रही है। कलर इसका बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत सारी रेखाओं का जन्म लेना बताता है कुछ समय तक अभी चाहे हल्की मात्रा में रहे, लेकिन कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी और थोड़ा सा हल्का उतार चढ़ाव भी जीवन में दिखाई देगा। लेकिन अगर हम देखते हैं तो इस प्रकार से आपकी पहली रेखा दिखाई दे रही है, इस प्रकार से दिखाई दे रही है, लेकिन आगे बहुत स्पष्ट स्थिति में पहुँच रही है। ठीक है ना, आगे इसमें यव नहीं है, बिल्कुल रेखा जो है सुंदर स्थिति में आ रही है। और ये रेखा आपके स्वास्थ्य की रेखा है, आपकी आरोग्य की रेखा है, आपकी तंदुरुस्ती की रेखा है। आमतौर पे ये होता है कि जहाँ तक जब उम्र बढ़ने बैठ जाती है तो स्वास्थ्य से संबंधित छोटी मोटी परेशानियाँ घर कर जाती हैं। लेकिन एक उम्र के बाद, जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी, एक उम्र के बाद स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में सुधार दिखाई दे रहा है। आरोग्य और तंदुरुस्ती से संबंधित चीजों में जो है सुधार दिखाई दे रहा है। और ये रेखा कह रही है आपकी कि क्या है, आयुष में वृद्धि होगी, मनी जीवन जो है अच्छा खासा लंबा चलने वाला है। तो ये आपके लिए बहुत सुंदर चीज है। दूसरी रेखा देखें तो यहाँ से जो है धीरे धीरे जो है यव आकार में बन रही है पूरी। ये बहुत अच्छा माना जाता है। अगर केवल बीच में हो तो वो खराब होता है, लेकिन एक उम्र के बाद अगर धीरे धीरे ये यव आकार में बनने बैठ जाए तो इसे अच्छा इसलिए माना जाता है कि ये धन और संपत्ति की रेखा है। इसका मतलब है धीरे धीरे आपके धन और संपत्ति में जो है वृद्धि होगी। मानी जो व्यापार का क्षेत्र है, जो धन का क्षेत्र है, जो संपत्ति का क्षेत्र है, उसमें अच्छे फल मिलने की संभावना को ये दिखा रहा है।
अब चलते हैं हम तीसरी रेखा पे। अब बीच में कई रेखा हो वो बात अलग है, लेकिन जो स्पष्ट दिखाई दे उसका फल मिलता है। अब ये रेखा तीसरी ऐसी है, इसका मतलब है तीसरी रेखा भी बुलंद स्थिति में पहुँच रही है। तो आपको आने वाले समय में जहाँ अपने स्वास्थ्य का बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, वहीं अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख भी मिलेगा। ये लकीर कहती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है, अच्छी चीज है। अब देखिएगा यहाँ पे देखें तो इस प्रकार से जो है रेखा जो है स्पष्ट स्थिति में आती हुई दिखाई दे रही है, एक पत्ता नुमा बना रही है और इस पे जो है केतु का प्रभाव पड़ रहा है। धर्म और अध्यात्म के प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी। अध्यात्म में कहीं ना कहीं आप विकास करेंगे उम्र के साथ साथ। आपको कहीं ना कहीं आने वाले समय में सुखद यात्राओं का मौका भी मिलेगा। स्पष्ट तरीके से ये चीज कहती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखेंगे ये इस तरह से जा रहा है और इस प्रकार से जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये इस प्रकार से जो है ये ये वर्ग के चिन्ह है, ये त्रिकोण का चिन्ह है। त्रिकोण का चिन्ह बता रहा है अपने ही इन्वेस्ट किए हुए पैसों से आपको अपने बुढ़ापे काल में अच्छा खासा धन लाभ होगा। ये बता रहा है कहीं ना कहीं विदेश से भी धन का आगमन होने वाला है और बहुत अच्छा रिजल्ट इसका निकलेगा और जीवन में कितनी भी परेशानी आए धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व बना रहेगा। अब ये इन्हीं चीजों को बताता है, इसके अलावा कुछ नहीं बताता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो वर्तमान समय में जो है कहीं ना कहीं हथेली में रेखा बढ़ रही है, इनकी कटकटाव की स्थिति बढ़ने की संभावना दिखाई दे रही है, जो वर्तमान समय को इंगित कर रही है। वर्तमान समय में चाहे हल्के मात्रा में हो, लेकिन कहीं ना कहीं उलझन बढ़ती हुई दिख रही है, कंफ्यूजन की स्थिति आती हुई दिखाई दे रही है और जो आपकी निर्णय लेने की क्षमता है उसमें हल्का जो है डाउनफॉल दिखाई दे रहा है। दूसरा, धन का जो मामला है उसमें उस प्रकार से धन का संचय नहीं हो पा रहा है जिस प्रकार से आप चाह रहे हैं या जिस प्रकार से आपके अंदर धन संचय करने की क्षमता है। तीसरा, इसका असर आपके स्वास्थ्य पे भी पड़ रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, कोई ना कोई विकार दिखाई दे रहे हैं। चौथा, इसका असर आपके रिश्तों पे पड़ रहा है, कहीं ना कहीं रिश्तों में बिखराव होने की संभावना को ये दिखाया रहा है। थोड़ा सा सजग रहने की आवश्यकता है।
पांचवा, इसका असर हल्के रूप में आपके जीवन में आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पर तीव्र गति से पड़ने के संकेत दे रहा है। तो इसके लिए क्या करना है, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया आती है, उसको जरूर करेगा, निश्चित ही उससे लाभ होगा। यहाँ पे अगर हम देखें, ये आपकी हृदय की लकीर है, सीधा सीधा जो है देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये कह रहा है कि सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व आपका बना हुआ है, अच्छा खासा नॉलेज आपके अंदर है, बुद्धिमान व्यक्ति हैं आप, तेजस्वी हैं और प्रेम के मामले में बहुत श्रेष्ठ हैं, हृदय की गहराई से प्रेम करते हैं, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है, लेकिन स्वाभिमानी है। हाँ, निर्मल हृदय का व्यक्तित्व भी है। आगे चलकर ये बता रहा है, चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप नौकरी करें, चाहे आप और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करते रहेंगे। आपकी मस्तिष्क की रेखा देखें तो इस तरह से निकल के पूरी हथेली को पार कर रही है। बौद्धिक स्तर तो बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं वर्तमान में। ज़्यादातर आप कल्पनाओं में डूबे रहते हैं आजकल, और आपका जो मन है वो एकाग्रचित कम हो पाता है। लेकिन जीवन में श्रेष्ठ सफलता भी हासिल होगी, लेकिन आपका जो मन है वो बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में भी डूबा रहेगा। ये इस और संकेत कर रहा है। जीवन की रेखा सीधा यहाँ आके फिर इस पे मिलती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्म और अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी और अध्यात्म में जो है विस्तार और विकास पाएंगे। ये इस प्रकार की चीजों को बताता हुआ नजर आ रहा है। करियर और धन की रेखा इस तरह से जाती हुई सीधी जा रही है, लेकिन ये अगर स्पष्ट तरीके से पूरी यहाँ तक पहुंच जाए तो थोड़ा उतार चढ़ाव की संभावना ज़्यादा रहेगी। तो थोड़ा दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करते जाइए, निश्चित ही लाभ होगा। बाकी सभी लकीरों का हमने अध्ययन कर लिया है। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, तो निश्चित ही धार्मिक भावनाएं बहुत बड़ी रूप में रहने वाली है। ईश्वर में जबरदस्त विश्वास रहेगा, अपने आराध्य के प्रति समर्पण बढ़ने वाला है। इस प्रकार की चीजों को ये बता रहा है। दूसरों की मदद करने की भावना जागृत अवस्था में आपके अंदर है।
और दयालुपन आपके अंदर जन्मजात है, कुदरती तौर पे गुरु की कृपा के कारण। मानी जो निष्ठुर व्यक्तित्व है, कठोरता है, क्रूरता है, खड़ूसपन है, वो आपको कभी टच नहीं करेगा, आपके व्यक्तित्व को टच नहीं करेगा। दूसरी बात है, आपके वंश में कहीं ना कहीं ईश्वर की, ऋषि ग्रहों की कृपा हमेशा बनी रहेगी। देखो, उतार चढ़ाव आता है जीवन में, ठीक है ना, कभी व्यक्ति गरीबता में जीता है, कभी संघर्ष में जीता है और कभी राजा के समान जीता है। लेकिन अगर वंश में कहीं ना कहीं ऋषि ग्रहों का प्रभाव रहे तो व्यक्ति का जो वर्चस्व है, कुल की जो मर्यादा है, उसमें व्यक्ति हमेशा विस्तार पाता है, विकास पाता है और समाज में मान प्रतिष्ठा उस कुल की बनी रहती है। तो ये आपके अंदर अच्छा दिखाई दे रहा है, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट दिखाई दे रहा है। मिडिल फिंगर भी सीधी है और बहुत सुंदर स्थिति में अच्छे अनुपात में खड़ी है। आपकी मानसिक क्षमता भी वास्तव में बहुत अच्छी है और उसके साथ साथ जो आध्यात्मिक क्षमता है वो भी बड़ी अच्छी दिखाई दे रही है। हाँ, एक बात तो जरूर है, स्वाभिमानी आप बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन विवेक भी आपके अंदर है, दूसरों की मदद करने की भावना बहुत ज़्यादा है और करते भी हैं। भाग्य का भी बहुत सुंदर साथ आपको मिलेगा, ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से बता रहा है। ये उंगली भी सीधी खड़ी है और यहाँ पे अगर हम देखें तो बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। दो चीजें हैं, प्रैक्टिकल रूप में पाया गया है, बहुत सारे लोगों ने शोध किया है इस पे और एक ही बात उन विद्वानों ने कही है जो भी हस्तरेखा को देखते हैं, चाहे वो विदेशी हो चाहे वो हमारे देश के हों, सभी जगह यही पाया है कि अगर आपकी रिंग फिंगर आपकी इंडेक्स की फिंगर से बड़ी हो और मिडिल फिंगर से छोटी हो तो ऐसे व्यक्ति के अंदर जो रिस्क लेने की क्षमता होती है वो थोड़ा ज़्यादा होती है एक नॉर्मल व्यक्ति से। जो चीज़ों में जोखिम उठाने की क्षमता होती है वो तीव्र होती है, जो आपके अंदर दिखाई दे रही है। और उस रिस्क लेने में, उस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए, क्योंकि रिस्क लेने में हमेशा फायदा तो होता नहीं है, नुकसान भी झेलना पड़ता है जीवन में। लेकिन इस प्रकार की उंगली वाला व्यक्ति रिस्क लेने में, जोखिम उठाने में अगर नुकसान हो भी जाए तो गिर कर पुनः उठने की क्षमता रखता है।
गिरकर ढेर नहीं होता है, गिरकर उठने की क्षमता रखता है, ये हिम्मती स्वभाव होता है। तो ये तो आपके अंदर है ही। अब हमारा हस्तरेखा का जो पौराणिक शास्त्र है वो ये भी कहता है कि अगर आपकी रिंग फिंगर आपकी इंडेक्स की फिंगर से बड़ी हो और मिडिल फिंगर से छोटी हो तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यश पाता है। यानी कहीं ना कहीं आप यशस्वी हैं, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने वाले व्यक्ति हैं, यश पाने वाले व्यक्ति हैं, और कहीं ना कहीं चाहे छोटे स्तर पे हो व्यक्ति का नाम है, सफल है अपनी चीजों में, आ, आगे बड़ी सफलता पाएगा, ये दिखाई दे रहा है। तो ये चीजें बहुत सुंदर हैं, बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे दिखती है। अब यहाँ पे देखिएगा, इसके बीच में गैप है, थोड़ा ये नैसर्गिक गुणों में अच्छा नहीं माना जाता है। जब जब आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होते हैं, ढैया में होते हैं, तो इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ता है, ठीक है ना। अब सबसे छोटी उंगली हम देखें, ये हल्की झुकी हुई है और इस तरफ मानी धन कमाने के ललक जबरदस्त रहेगी। अब यहाँ पे ये इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही है, ये अत्यंत श्रेष्ठ है। ऐसे लोगों के अंदर दो तीन चीजें मिलती ही मिलती हैं, कॉमन होती हैं। एक तो होती है व्यापार की समझ, जो बड़े स्तर की, उत्कृष्ट स्तर की ऐसे लोगों के अंदर होती है, जो आपके अंदर साफ दिखाई दे रही है। दूसरी बात है, ऐसे व्यक्तियों का जो कम्युनिकेशन स्किल्स है वो बड़ा टॉप का होता है, आपका है। तीसरी बात है, ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है और श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति होता है, क्योंकि अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण है इन लोगों में सर्वश्रेष्ठतम स्तर में होता है। अब ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे। अब जीवन में राजयोग का भोग भी किया है आपने, राजयोग भी बन रहा है, आगे आने वाले फिर से आप उस राजयोग का भोग करेंगे, वो दिख रहा है। या तो ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी करता है या तो ऐसा व्यक्ति व्यापारी होता है। तो इन दोनों चीजों में एक आप हैं, ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा, आपका जो ये प्रथम फैलेंज है, फर्स्ट फैलेंज, ये सेकंड फैलेंज से जो है बहुत छोटा है, तो अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में लिए गए निर्णयों के कारण कर सकते हैं, इसकी संभावना को ये बढ़ा रहा है। तो क्या करना है आपने, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है, बड़ा सोच समझकर किसी निर्णय पे पहुँचना है, तब जाके जीवन में अच्छी सफलता है। शुक्र का पर्वत अगर देखें तो ये बहुत सुंदर स्थिति में है, अच्छी स्थिति में है।
तो अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रही हैं और रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान हमेशा बना हुआ है और आगे भी बना रहेगा, नए फैशन के प्रति, नए कपड़ों के प्रति और भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण बना रहेगा लग्जरी लाइफ की तरफ। आने वाले कुछ ही समय बाद जब बृहस्पति अपनी सही स्थिति में आ जाएगा तो कुटुंब का जो सहयोग है, परिवार का जो सपोर्ट है और परिवार की तरफ से जो सुख है उसमें वृद्धि होने वाली है और कहीं ना कहीं ग्लैमर आपके पास आने वाला है, चमक आपके पास आने वाली है, चकाचौंध रहेंगे और यश की प्राप्ति होने वाली है। अब दोनों मंगल के बारे में तो हमने पहले ही बता दिया है। बृहस्पति थोड़ा अगर देखें तो शनि की तरफ झुके हुए दिखाई दे रही है, तो थोड़ा सा जो है परिवार को लेके अभी कुछ समय तक, अब विशेषकर ये इस प्रकार से ढैया में है तो ढाई वर्षों तक दोनों का प्रभाव बना रहेगा। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ बनी रहेंगी, हो सकता है बीच बीच में थोड़ी समस्याएँ भी आ जाएँ, तो थोड़ा आपको सजग रहने की आवश्यकता है। वैसे देखा जाए तो यहाँ भी धीरे धीरे नॉर्मल स्थिति में आ रहा है, साधारण स्थिति में आ गया है। तो इस समय ये आपके अंदर साधारणता देने की कोशिश कर रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं। नैसर्गिक गुणों की वजह से हंसमुख स्वभाव रहेगा, देखा जाए तो दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा, यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व भी बना रहेगा। लेकिन बृहस्पति के ठीक होने पे चीजें और भी अच्छी आएँगी, ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हल्का सा आप देखें एक मछली का आकार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये भी ढाई वर्ष के बाद अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है, इसका प्रभाव ढाई वर्षों के बाद मिलेगा। ऐसे में ये स्पष्ट बता रहा है, अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो आपके व्यापारिक कार्यों में दिन दूनी रात चौगुनी वृद्धि होगी और कहीं ना कहीं जो है धनाढ्य व्यक्तियों में आप अपना स्थान बनाएँगे। ये इस प्रकार की चीजों को बता रही है। शनि का स्थान ठीक है, थोड़ा सुबह उठने में दिक्कतें या आलस्य आ सकता है, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। अब यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से जो है यहाँ पे रेखाएँ बनती हुई दिखाई दे रही हैं, ये देखिएगा आप। अब ये इस प्रकार से जा रहा है, ये इस प्रकार से, ये इस प्रकार से, ये थोड़ा सा गलत है। ये गलत इसलिए है कि ये वर्तमान समय को बता रहा है कि वर्तमान में थोड़ा सूर्य की वजह से अगर हम बात करते हैं तो जीवन काल में थोड़ा उलझन में रख सकता है ये।
थोड़ा इस प्रकार की स्थितियाँ सामने ला सकता है कि परेशानियाँ खत्म नहीं हो रही है, तनाव खत्म नहीं हो रहा है, परेशानियों से मुक्ति नहीं ले पा रहे, इस प्रकार की स्थिति को पैदा करने की कोशिश कर रहा है। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दूँगा, उसको जरूर करिएगा। दूसरी बात है, यहाँ पे दो त्रिकोण बन रहे हैं, तो ये बता रहा है आने वाले समय में विशेषकर दो बड़ी इच्छाएँ जो आपके मन के अंदर डूबी हुई हैं, उनमें सफलता मिलने वाली है। और विशेषकर ऐसा व्यक्ति अगर अपना घर बनाना चाहता है तो ऐसे व्यक्ति सफल होते हैं। अपना वाहन की प्राप्ति करना चाहता है तो सफल होता है। दूसरी बात है, ये त्रिकोण व्यक्ति को बुद्धिमान बनाते हैं। ऐसे व्यक्ति कला का पारखी होता है, सिद्धहस्त होता है और धनी होने की निशानी होती है ये जोड़े रूप में। ऐसा व्यक्ति निश्चित ही धनाढ्य व्यक्तियों की सूची में अपना स्थान बनाता है, उस असंभव को भी संभव बना लेता है। चाहे पैतृक रूप से कितना निर्धन है, आर्थिक संपन्न नहीं भी है, तो भी ऐसी प्रतिभा ऐसे व्यक्तियों के अंदर जन्म लेती है कि उसके बल पर अधिक धन और बड़ी प्रसिद्धि को कमाते हैं। ये विशिष्ट होता है सूर्य के पर्वत पे जो है त्रिभुज का जोड़ा होना, बहुत कम हथेलियों में मिलेगा आपको, बहुत कम। तो ये आपके लिए जो है बहुत शानदार है। इसके फल को पूर्ण पाने के लिए सूर्य की उपासना दूँगा मैं, उसको जरूर करिएगा। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बढ़ेगी। बुध भी अच्छी स्थिति में आ रहा, अच्छा जो है आगे प्रभाव देगा अगर देखा जाए तो। मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, निश्चित ही लाभ होगा।